हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप लोग? दोस्तों आपको बता दे कि एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे पिछले दिनो रियलिटी शो बिग बॉस सीजन 17 में बतौर कंटेस्टंट नजर आई थी. इस शो में उन्होंने अपने पती विक्की जैन के साथ एंट्री लिया था और टौप पाँच में अपनी जगह बनाई थी. लेकिन दोस्तों अब अनकिता अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म स्वातंत्रय वीर सावरकर को लेकर चर्चा में हैं और इन दिनों फिल्म की सफलता का जशन मना रही हैं. फिल्म में बॉलिवुड अभिनेता रंदीप हुड़दा लीड रोल में हैं. अब फिल्म की रिलीज के बाद अनकिता लोखंडे अपने दोस्तों और परिवार के लिए एक होली पार्टी की रखा है. दोस्तों अनकिता लोखंडे हमेशा से अपने दोस्तों के लिए होली पार्टी रखती आई है और अब एक बार फिर अपने दोस्तों के लिए पार्टी रखने की तैयारी में जुट गई है एक्ट्रेस और संदीप सिन के साथ होली की योजना के बारे में प्रोड्यूसर ने आयाय ने इसको बताया है कि अनकिता ने मुंबई में सबसे बड़ी पार्टी रखी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है अनकिता ने कहा इसे अनवी की रासलीला कहा जाता है ये हमारा तीसरा साल है मैं न सिर्फ अपने दोस्तों के साथ बलकी अपने प्रोड्यूसर और अपने परिवार के साथ भी मौज मस्ती करूंगी दोस्तो रंडी फुर्दास्तारत, स्वतंत्रय वीर सावरकर, भारतिय स्वतंत्रता सेनानी और सुधारक विनायक दामोदर सावरकर की जीवन यात्रा पर आधारित है उन्हें वीर सावरकर के नाम से जाना जाता है फिल्म 22 मार्च को रिलीज हुई थी जिसे दर्शकों से जबरदस्ट रिस्पॉंस मिल रहा है खास बात तो ये है कि इस फिल्म में अनकिता लोखंडे ने 70 साल की महिला की भूमिका निभाए है डॉट